इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Trimop Tablet एक दवा है जिसका इस्तेमाल सफ़ेद दाग और सोराइसिस के इलाज में किया जाता है। यह त्वचा की कोशिकाओं के अति उत्पादन को कम करता है और फीके पड़े सफ़ेद धब्बों को फिर से रंगने में मदद करता है। Trimop Tablet भोजन के बाद डॉक्टर द्वारा बताई गई मात्रा और निर्दिष्ट समय तक ली जाती है। भोजन के साथ लेने से दवा के अवशोषण को बढ़ाने के साथ साथ मतली को कम करने में मदद मिलती है। आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिति पर निर्भर करती है और आप दवा के प्रति कैसी प्रतिक्रिया करते हैं। आपको इस दवा को तब तक लेते रहना चाहिए जब तक आपका डॉक्टर सलाह देता है। यदि आप बहुत जल्दी इलाज बंद कर देते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिति और खराब हो सकती है। अपने चिकित्सक को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं, क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। Trimop Tablet का सबसे आम दुष्प्रभाव मतली, खुजली और त्वचा का लाल होना है। इनमें से अधिकांश अस्थायी हैं और आमतौर पर समय के साथ हल हो जाती हैं। अपने चिकित्सक से सीधे संपर्क करें यदि आप इनमें से किसी भी दुष्प्रभाव के बारे में चिंतित हैं। इस दवा को लेने से त्वचा धूप के प्रति अधिक संवेदनशील हो जाती है। बाहर जाते समय सनस्क्रीन का प्रयोग करें और सुरक्षात्मक कपड़े पहनें। उपचार के बाद आठ घंटे तक अपनी त्वचा और होंठों को धूप के संपर्क में आने से बचाने की कोशिश करें। चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों के लिए इसकी अनुशंसा नहीं की जाती है। कुछ खाद्य पदार्थ जैसे नींबू, अंजीर, अजमोद, पार्सनिप, सरसों, गाजर और अजवाइन खाने से बचें, क्योंकि वे प्रकाश के प्रति त्वचा की संवेदनशीलता को बढ़ा सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।